हेलो दोस्तों, मैं अंजलि स्वागत करती हूं आपका CLASS TIEM YouTube channel में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूं एक और नई भर्ती का नोटिफिकेशन। ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर के द्वारा ये जो वैकेंसी है वो निकाली गई है और आज ही ये वैकेंसी निकाली है। ये देखिए, 18 दिसंबर 2023 को ये जो वैकेंसी है वो निकाली गई है। तो राजस्थान हाईकोर्ट उच्च न्यायालय के द्वारा सिस्टम अस्सिस्टेंट के पद पर ये जो वैकेंसी है वो निकाली गई है। तो दोस्तों, इस वैकेंसी के रिगार्डिंग मैं आपको सारी डिटेल बताने वाली हूँ, क्या इसमें योग्यता मांगी गई है, कब से इसके जो आवेदन है वो स्टार्ट है, सैलरी इसमें क्या रहने वाली है, एग्जामिनेशन फीस इसमें क्या रहेगी, एज लिमिट क्या है, सिलेबस क्या रहने वाला है, सारा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो बने रहे वीडियो के एंड तक। और अगर आप CLASS TIEM YouTube channel पर नए हैं तो CLASS TIEM YouTube channel को सब्सक्राइब कर पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर दे ताकि भर्तियों से रिलेटेड नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं इसमें सैलरी की। तो सैलरी इसमें क्या रहेगी, तो पे मैट्रिक्स लेवल 8 के अनुसार इसमें पे स्केल आपका रहेगा। ये देखिए, 26,300 से 83,500 रुपये दे होगा। और जो प्रोबेशनल पीरियड है उसमें आपकी जो सैलरी है 2 इयर्स के लिए 18,500 रुपीज़ रहेगी। इसके अलावा देखिए यहाँ पर जो रिक्तियाँ हैं, यानी कि कितने इसमें टोटल पोस्ट है, तो देखिए यहाँ पर जो टोटल पोस्ट है इसमें टू थर्टी, दो सौ तीस पदों पर ये जो वैकेंसी है वो निकाली गई है, जिसमें अनरिजर्व्ड के लिए इसमें 85 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 23 और टोटल जो ये एससी के लिए है 36। इसके अलावा यहाँ पर देखिए और भी इसमें जो पोस्ट है वो दे रखी है। टोटल जो एसटी है उनके लिए 27 पोस्ट और ओबीसी के लिए 48, इस, इसके अलावा एमबीसी के लिए 11 पोस्ट रखी गई है। तो आप देख सकते हैं कैटेगरी के अनुसार इसमें जो ये पद है वो डिवाइड किए गए हैं, अलग-अलग पोस्ट डिवाइड की गई है। तो आप अपनी कैटेगरी के अनुसार इसमें पोस्ट देख सकते हैं। इसके अलावा ये देखिए यहाँ पर विभिन्न वर्गों के लिए, यानी कि जो भी रिजर्वेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पर सारी बातें कही गई है। ये देख सकते हैं आप वीडियो पॉज करके। इसके अलावा इसमें जो योग्यता है वो क्या मांगी गई है, तो मैं आपको बता दूं जो इसमें न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता यानी कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्या मांगी गई है, तो BE, B Tech, BSc in computer science और equivalent degree from recognised university, यानी कि B E, B Tech, BSc आपके पास की डिग्री आपके पास होनी चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से। इसके अलावा देखिए कंप्यूटर एप्लीकेशन पीजीडीसीए का जो डिप्लोमा है वो आपके पास होना चाहिए, ए लेवल और 3 years diploma in computer science, यानी कि कंप्यूटर से रिलेटेड जो डिग्री है वो आपके पास इसमें होनी चाहिए, यानी कि डिप्लोमा डिग्री जो भी आपके पास है वो होनी चाहिए। इसके अलावा आप अगर आर एस सी I T आपने किया हुआ है तो आप ये फॉर्म नहीं भर सकते हैं। Then यहाँ पर देखिए शारीरिक उपयुक्तता के बारे में बताया गया है, राष्ट्रीयता के बारे में, एज लिमिट, एज लिमिट की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर एज लिमिट के लिए बताया गया है 18 इयर्स से 40 इयर्स, यानी कि आपकी जो एज है फॉर्म भरने के लिए वो 18 से 40 साल की होनी चाहिए। इसके अलावा जो भी रिजर्वेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको एज लिमिट में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर परीक्षा शुल्क यानी कि एग्जामिनेशन फ़ीस के लिए बताया गया है। तो सामान्य वर्ग यानी कि जनरल के लिए इसमें सात सौ पचास रुपये, राजस्थान के अन्य पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रीमी लेयर, अति पिछड़ा वर्ग, क्रीमी लेयर, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए छः सौ रुपये और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के आवेदकों के लिए इसमें चार सौ पचास रुपये एग्जामिनेशन फीस रखी गई है। शुल्क वापसी के बारे में भी इसमें देखिए बताया गया है, आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। देन इसमें देखिए जो सिलेबस है एग्जाम का वो क्या रहने वाला है, तो देखिए यहाँ पर section A written test hundred marks इसमें आपका रहेगा, जिसमें ये देखिए यहाँ पर पार्ट ए में आपकी कंप्यूटर नॉलेज से संबंधित क्वेश्चन रहेंगे जो कि 80 मार्क्स के रहेंगे, और पार्ट बी में general knowledge and English, English आपका और जनरल नॉलेज इसमें पार्ट बी में रहेगा जो कि 20 मार्क्स का इसमें आपका रहेगा, और टोटल इसमें आपको टाइमिंग टू आवर्स का मिलेगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर लिखित परीक्षा की आयोजन विधि बताई गई है, यहाँ पर ये देख सकते हैं method of conducting written test देख सकते हैं। इसके अलावा पार्ट ए में कंप्यूटर नॉलेज से संबंधित ये देखिए डिटेल में जो सिलेबस है इसका वो दे रखा है, देख सकते हैं आप यहाँ पर ये सारा जो कंप्यूटर से रिलेटेड सारी इसमें टॉपिक्स दे रखे हैं। इसके अलावा पार्ट बी में मैं आपको बता दूं, देखिए यहाँ पर जनरल नॉलेज एंड इंग्लिश से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, जिसमें जनरल नॉलेज में देखिए यहाँ पर current affairs, geography and natural resources, history and culture of Rajasthan, इसमें करंट अफेयर भी आपका रहेगा जो कि इंडिया लेवल का और वर्ल्ड लेवल का आपका रहेगा। ज्योग्राफी रहेगी, natural resources, history and culture of Rajasthan की हिस्ट्री और कल्चर से संबंधित इसमें आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देन इंग्लिश में देखिए यहाँ पर tense, sequence of tense, voice, active passive, ये सारे जो टॉपिक है वो आपके इंग्लिश में रहेंगे। ये देखिए देख सकते हैं आप। इसके अलावा पार्ट बी में देखिए आप यहाँ पर टाइपराइटिंग टेस्ट आपका रहेगा, कंप्यूटर पे रहेगा ये आपका टेस्ट, और ये जो है वो कितने मार्क्स का आपका रहेगा, टोटल 50 मार्क्स का ये आपका टेस्ट रहेगा। यहाँ पर देखिए पेपर ए में स्पीड टेस्ट आपका रहेगा जो कि 25 25 मार्क्स का रहेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों का, 5 5 मिनट्स का इसमें टाइमिंग ड्यूरेशन आपका रहेगा। देन पेपर सेकंड में देखिए एफिशिएंसी टेस्ट इसमें रहेगा आपका जो कि 50 मार्क्स का रहेगा और इसमें आपको 20 मिनट्स आपके रहेंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पर जो और ये जो टेस्ट है आपके देखिए यहाँ पर ये कैलिबरी कृतिदेव जीरो टेन में कराए जाएंगे हिंदी में, और कैलिबरी फॉर इंग्लिश के लिए कैलिबरी में कराया जाएगा। देन यहाँ पर देखिए सेक्शन सी पर्सनल इंटरव्यू, उसमें सेक्शन सी में आपका पर्सनल इंटरव्यू रहेगा। अगर ये दोनों टेस्ट आपने पास कर लिए तो सेक्शन सी में पर्सनल इंटरव्यू का आपका ट्वेंटी मार्क्स का ये जो पेपर है वो रहेगा। देन यहाँ पर देखिए आवेदन करने की समय सीमा, तो देखिए यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने की समय सीमा तो चार एक दो हज़ार चौबीस यानी कि चार जनवरी दो हज़ार चौबीस दोपहर एक बजे से दिनांक तीन दो दो हज़ार चौबीस साढ़े पाँच बजे तक, यानी कि चार जनवरी 2024 से इसके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो रहे हैं और तीन फरवरी 2024 तक आप इसके जो फॉर्म है वो भर सकते हैं। इसके अलावा देखिए आवेदन शुल्क जमा कराने की जो डेट है वो भी इसमें दे रखी है।
देन यहाँ पर देखिए आवेदन से संबंधित निर्देश दे रखे हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पर परीक्षा का स्थान, माह एवं दिनांक। तो राजस्थान उच्च न्यायालय द्वारा परीक्षा जोधपुर एवं जयपुर में आयोजित किए जाने की संभावना है, परंतु अधिक संख्या में आवेदन प्राप्त होने की दशा में परीक्षा अन्य संभागों जिलों में आयोजित की जा सकती है। यानी कि जोधपुर और जयपुर में ही इसका फिक्स है, लेकिन अगर आवेदन ज़्यादा हुए तो अन्य शहरों में भी ये जो परीक्षा है वो आयोजित की जा सकती है। परीक्षा के माह दिनांक से संबंध में सूचना प्रत्यक्ष से प्रसारित की जाएगी, यानी कि बाद में इसमें जो एग्जाम डेट है वो बता दी जाएगी। देन यहाँ पर देखिए एडमिशन कार्ड के संबंध में भी बताया गया है, राजस्थान उच्च न्यायालय द्वारा प्रवेश पत्र अनाधिकृत वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे तथा डाक से कोई प्रवेश पत्र नहीं भेजा जाएगा, यानी कि वेबसाइट पर ही आपको इसके जो एडमिशन कार्ड है वो मिलेंगे, डाक से कोई भी प्रवेश पत्र नहीं भेजा जाएगा। तो दोस्तों जो जो भी इसमें इंपॉर्टेंट जानकारी थी वो मैंने आपको बता दी है। इसके अलावा आपको कुछ भी पूछना है, कुछ भी आपकी क्वेरीज है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और CLASS TIEM यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि भर्तियों से रिलेटेड अपडेट आपको मिलती रहे।